रंगों का हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा महत्व है और आयुर्वेदा की साइंस है, उसने काफ़ी समय पहले से कुछ खास रंगों के बारे में कुछ खास बीमारियों के अंदर लाभ बताया गया है। तो आज हम उसी सीरीज़ को आगे बढ़ा रहे हैं। आज हम बात करेंगे ग्रीन है, जो हरे रंग के शरीर के ऊपर कौन से हिस्सों पे असर पड़ता है और कौन सी बीमारियों के अंदर ये काम करता है। हरा रंग देखा गया है आयुर्वेदा लिटरेचर में जो लिखा हुआ है, मांसपेशियां और जो टिश्यू के अंदर जो बीमारियां हैं उनके अंदर ये बहुत बढ़िया काम करता है। कौन सी बीमारियां हो सकती हैं जिनके अंदर हरा रंग काम करता है? ल्यूपस है, ल्यूपस के अंदर ये काम कर सकता है। स्क्लीरोडर्मा है, उसके अंदर ये काम करता है। ऐसे चमड़ी के अंदर बीमारी है, सोराइसिस है, टिश्यू डैमेज उसके अंदर हो जाता है, उसके अंदर काम करता है। रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, इसके अंदर मांसपेशियां खराब हो जाती हैं। कमर दर्द है, आपकी मांसपेशियों से जुड़ी हुई कोई बीमारी है, आपको सर्वाइकल है, आपको कमर दर्द है, आपकी बॉडी में ऐठन रहती है, आपकी नस चढ़ जाती है, मांसपेशियों में कमजोरी है, मांसपेशियां पतली होने लगी हैं, तो उन सभी में ये काम करेगा। मांसपेशियों के अंदर एट्रोफी वाली कोई बीमारियां, उनके अंदर हरा रंग है, लिटरेचर में लिखा हुआ काम करता है। अब हरे रंग से मेडिसिन कैसे तैयार करनी है, आयुर्वेदा के लिटरेचर में जो बताया गया है। एक कांच की बोतल लेनी है आपने, प्रेफरेंस कांच की बोतल का करना है, नहीं मिलती तो आप प्लास्टिक की बोतल ले सकते हैं। उसको 500 से 700 एम एल उस कांच की बोतल के अंदर हरे रंग की जो लेनी है, पानी भर देना है 500 से 700 एम एल। उसको 5 से 6 घंटे डायरेक्ट सन के नीचे रखना है, जहाँ पे डायरेक्ट धूप आती हो, सूरज की किरणें आती हों, 5 से 6 घंटे के लिए दिन में रखना है। और ये पानी है आपने 500-700 एम एल है जो 24 घंटे के अंदर लगभग एक दिन के अंदर आपने पीना है। और ये एक कप करके पानी आपने एक समय पे पीना है और दिन में 4 बार कम से कम इसको लेना है। और ऐसा लेने से लगभग जो ज़्यादातर सोर्सेस से पता लगता है कि एक महीने तक अगर आप करना शुरू करेंगे, आपको इन सभी बीमारियों में, आप दवाई कोई भी ले रहे हो, कोई भी दवाई ले रहे हो, इंग्लिश ले रहे हो, homeopathy ले रहे हो और आयुर्वेदा ले रहे हो, उसके साथ ये तरीका आप अपनाना शुरू कीजिए, आपको फ़ायदे पक्का मिलेंगे। और जब तक आपको शुरू नहीं करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, शुरू कर लेंगे तो आपको फ़ायदा मिलना शुरू होगा। दवाई भी आप अपनी कंटिन्यू रखिए और जैसे ही आपको फ़ायदे मिलने शुरू होते हैं मुझे ज़रूर वीडियो बनाकर अपनी भेजिएगा कि मैंने ये पीना शुरू किया था, मुझे ये ये फ़ायदा हुआ है, ताकि हम आगे भी ये एविडेंस कलेक्ट करके कंबाइन हम वीडियो बनाकर सभी के लिए दिखा सकें और वो अपना ऐसे टेक्निक अपनाकर बीमारियों को ठीक कर सकें। हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारे चैनल पर और भी बहुत सारी वीडियोज़ है, सारी आप देख सकते हैं। शेयर और लाइक करना मत।